Supreme court के आदेश के बाद छत्तीसगढ़ में चयनित बीएड अभ्यर्थियों को नौकरी दी गई है। छत्तीसगढ़ बिलासपुर डबल बेंच में हो रही सुनवाई के अधीन और उसी को लेकर उसी मामले पर आज बड़ी सुनवाई हुई, जहां पर पहली बार ऐसा हुआ कि बीएड चयनितों के हित में बड़ी खुशखबरी देखने को मिली है। विस्तार से बताएंगे क्या हुआ आज कोर्ट में, सारी अपडेट सारी जानकारी आपको देंगे। उससे पहले आप इस वीडियो को लाइक और चैनल को अभी से सब्सक्राइब कर लीजिए bed vs btc मामले पर हर एक लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। एक चीज़ हम आपको बता दें, अगर आप वीडियो को अंत तक देखेंगे तभी आप चीज़ों को समझ पाएंगे, अन्यथा आप कमेंट करेंगे फर्जी न्यूज़ है, फेक न्यूज़ है, गलत है, कुछ नहीं ऐसा हुआ, तो फिर ऐसे में करने वाले कमेंट करते रहें। सही जानकारी चाहिए तो वीडियो पूरा देखिए। देखिए, आज लगभग 11 बजे के आसपास छत्तीसगढ़ बिलासपुर हाई कोर्ट में सुनवाई शुरू हुई और सुनवाई होने के बाद जो चीज़ें कोर्ट से निकल कर आई हैं वो डीएलएड अभ्यर्थियों को तो चौंकाएंगी ही, लेकिन बीएड अभ्यर्थियों को थोड़ा सा राहत देखने को मिलेगा। सारे जो अधिवक्ता हैं ये डीएलएड के हैं, आप देख सकते हैं स्क्रीन पर सारे, केवल यही आज यहाँ पर बोले, उन्होंने ही पक्ष रखा। लगभग 20 मिनट के आसपास सुनवाई हुई। ये दो जज साहब थे, ठीक है, माननीय, और डबल बेंच ये देख सकते हैं, ठीक है। आज की ये कोर्ट है छत्तीसगढ़ बिलासपुर की अपडेट है, ठीक है। और यहाँ पर दोस्तों देखिए क्या चीज़ें निकल कर आई। अधिवक्ता है ये, काउंसिल है, इनके माध्यम से लगातार ये अपडेट दी गई कोर्ट को कि देवेश शर्मा वाली जो अपील थी उस पर माननीय Supreme Court ने आदेश दिया है कि बीएड अभ्यर्थियों को फिलहाल नियुक्ति दी जाए, इस प्रोसेस को ना रोका जाए, ये बिल्कुल भी आ, सही नहीं है, अनुचित है इसे रोकना, ठीक। इसको लेकर जब इन्हें अवगत कराया गया तो इन्होंने कहा कि माननीय कोर्ट ने कहा कि हाँ ये सब चीज़ें हमें अवगत हैं, ये ठीक है। और इन्होंने ये कहा कि आप इस पर कोई एक डेट डिसाइड कर दीजिए या इस प्रक्रिया पर रोक लगा दीजिए, क्योंकि अगर इस प्रक्रिया पे आप रोक नहीं लगाएंगे तो आगे तक जब पूरी प्रक्रिया बढ़ जाएगी तो अभ्यर्थियों को भी इससे समस्या होगी, सरकार को भी समस्या होगी उनको हटाने में। इस पे जो माननीय जजों का जो आदेश था, जो उन्होंने कहा जो बात, वो चौंकाने वाली रही। उन्होंने इस पर रोक लगाने से दोस्तों साफ तौर पर मना कर दिया। या उन्होंने कहा कि जो प्रक्रिया चल रही है, इनसे कहा जो प्रक्रिया चल रही है उसको वैसा ही चलने दीजिए, ठीक। तब यहाँ पर अधिवक्ता के माध्यम से ये कहा गया कि अच्छा आप कोई एक कोर्ट डेट डिसाइड कर दीजिए, तो उन्होंने कहा वो अभी आगे चीज़ें होंगी, आज जो मामला है हम उस मामले की सुनवाई करेंगे, आपको आगे चल के हम देखेंगे क्या होगा इसमें क्या नहीं होगा, जो प्रक्रिया चल रही है उन्हें चलने दीजिए। उन्होंने ये तक भी कहा कि आखिर में आप साबित क्या करना चाहते हैं, जब माननीय Supreme Court ने कह दिया है कि उस प्रक्रिया को चलने दीजिए तो उस प्रक्रिया को चलने दीजिए। उन्होंने ये भी कहा कि आप कोर्ट का समय व्यस्त यानी कि समय खराब कर रहे हैं। अब आप समझिए, डीएलएड अधिवक्ताओं को ये चीज़ें आज कोर्ट के माध्यम से कही गई हैं। तो इससे जो बीएड के अभ्यर्थी हैं, जो ठीक है, जो बीएड के अधिवक्ता हैं, उनमें काफ़ी ज़्यादा खुशी की लहर है कि कोर्ट के माध्यम से यहाँ पर बीएड के खिलाफ कुछ भी चीज़ें सुनी नहीं गई हैं आज कोर्ट में, और इससे जो है आज की सुनवाई से कोई भी रिजल्ट नहीं निकला है। एक नई तारीख मिल गई है, वो भी लंबी डेट मिली है। कौन सी मिली है जल्दी हम अगले वीडियो में आपको बताएंगे। इसके लिए कोई भी राहत वाली खबर नहीं मिली है। जो वहाँ पर चयनित बीएड हैं वो अभी फिलहाल नौकरी करते रहेंगे, उन पर किसी प्रकार की रोक, कोर्ट ने किसी प्रकार की कोई टिप्पणी भी नहीं की है। तो ये आज की अपडेट थी, कोर्ट अपडेट। पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर लें।